मेरे पास JBL Commercials के दो प्रोडक्ट्स आ चुके हैं। ये है वो दो प्रोडक्ट्स CSLM20 और CSLM20B। ये जो CSLM20 है ये लावलियर माइक है विथ earphone, और CSLM20B जो है ये बैटरी ऑपरेटेड लावलियर माइक्स है। ये दोनों माइक्रोफोन्स वर्क फ्रॉम होम के लिए परफेक्ट हैं। JBL और हार्मन, ये जो ब्रांड है, जाने माने ब्रांड है, इनके जो एक्सपर्टीज़ है उनका लाभ लेकर JBL Commercial brand जो है इसे इंट्रोड्यूस किया हुआ है। ये brand high performance audio solutions offer करने वाला है, वो भी अफोर्डेबल प्राइसिंग के साथ में। वैसे ये जो दो प्रोडक्ट्स हैं लावेलियर माइक्रोफोन्स, इनका प्राइसिंग काफ़ी अच्छा है। इनका प्राइसिंग एक हज़ार रुपये के अंदर है। अगर आप एक यूट्यूबर हैं या फिर वीडियोस बनाते हैं तो ये जो वीडियो है ध्यान से देखिए। सबसे पहले मैं आपको इसकी unboxing करके बताने वाला हूँ, उसके बाद में ये जो लावलियर माइक्रोफोन्स है इनका टेस्टिंग भी करने वाला हूँ, देखते रहिए। तो ये देखिए इस प्रकार की बॉक्स पैकिंग है, दोनों प्रोडक्ट्स अलग हैं, JBL Commercial by Harman. सबसे पहले ये जो CSLM20 है lavalier microphone with earphone, इसकी unboxing करते हैं। ये लीजिए, बॉक्स को मैंने खोल दिया है और बॉक्स के अंदर आपको एक तो ये यूज़र गाइड मिलता है जिसमें आपको इस प्रोडक्ट के बारे में जानकारी मिल जाएगी, और इसके अलावा ये पाउच दिया हुआ है, कपड़े का पाउच है, और इसके अंदर ये है वो लावलियर microphone. और इस microphone की खासियत ये है कि ये earphone के साथ में आता है, जो कि मॉनिटरिंग के लिए काफ़ी काम में आ सकता है। ये देखिए, ये है माइक, ये क्लिप के साथ में आता है। इसे आप अपने शर्ट या टी शर्ट पर अटैच कर सकते हैं। इसके अलावा बॉक्स में एक्स्ट्रा क्लिप दिया हुआ है और साथ में ये विंड स्क्रीन दिया हुआ है जो विंड नॉइज़ है उसे रिड्यूस करने के लिए, और ये अडेप्टर दिया हुआ है। वैसे जो CSLM20 lavalier microphone with earphone जो है ये TRRS 3.5mm audio connector के साथ में आता है, और साथ में बॉक्स के अंदर ये TRS adapter भी दिया हुआ है। एक्सट्रीमली लाइट वेट है और लैपटॉप और मोस्ट स्मार्टफोन्स के साथ में कंपैटिबल है। ये जो सिंगल ईयरफोन है ये मॉनिटरिंग के लिए काम में आ सकता है और वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के लिए या फिर कॉल्स के लिए भी आप इसका उपयोग कर सकते हैं। CSLM20 ये clip on omnidirectional lavalier microphone है। इसे आप मल्टीपल एंगल्स पर क्लिप कर सकते हैं और ये देखिए यहाँ पर जो microphone है इसे मैंने निकाल दिया है, और ये जो होल्डर है इसे आप यहाँ पर भी लगा सकते हैं। ये ग्रेटर फ्लेक्सिबिलिटी प्रोवाइड करता है, जो कि परफेक्ट है कंटेंट क्रिएटर्स और प्रेजेंटर्स के लिए। फिलहाल मैं यहाँ पर इसे फिर से अटैच कर देता हूँ। ये देखिए, तो ये जो CSLM20 lavalier microphone with earphone जो है इसका टेस्टिंग मैं बाद में करने वाला हूँ। फिलहाल ये जो बॉक्स है इसे मैं खोलता हूँ। तो ये है JBL Commercial CSLM20B battery powered lavalier microphone, और इसकी भी मैं आपको unboxing करके बता देता हूँ। ये लीजिए, बॉक्स को मैंने खोल दिया है और इसके अंदर भी उसी प्रकार की पैकिंग है। आपको एक तो ये यूज़र गाइड मिलता है जिसमें आपको इस प्रोडक्ट के बारे में डिटेल्स में जानकारी मिल जाएगी, और उसके अलावा ये पाउच दिया हुआ है। यहाँ पर आप देख सकते हैं JBL का लोगो है इसे मैं खोल देता हूँ। ये कपड़े का पाउच है जिसमें आप ये जो microphone है, दोनों ही microphone जो है इन्हें स्टोर कर सकते हैं और दोनों माइक्रोफोन्स के साथ में आपको ये पाउच मिलता है। और इस बॉक्स के अंदर ये देखिए, ये है microphone. ये बहुत ही लंबे केबल के साथ में आता है और यहाँ पर है बैटरी कंपार्टमेंट। इसे मैं खोल के आपको बता देता हूँ। ये देखिए, ये जो भाग है इसे आप अपने शर्ट पर क्लिप कर सकते हैं और यहाँ पर आपको बटन सेल बैटरीज डालनी है। और जो microphone है उसे इस प्रकार से पैक किया हुआ है। ये जो microphone है इसके साथ में ये क्लिप दिया हुआ है जिसका उपयोग करके आप इसे अपने शर्ट या टी शर्ट पर अटैच कर सकते हैं और ये विंड स्क्रीन के साथ में आता है। तो जो पैकेट है उसके अंदर आपको ये सारी चीज़ें मिलती हैं। एक तो है ये बटन सेल बैटरी जिसे आपको इसके अंदर डालना है और ये एक्स्ट्रा विंड स्क्रीन दिया हुआ है, एक एक्स्ट्रा क्लिप दिया हुआ है और ये है 6.3 mm अडेप्टर जिसे आप मिक्सर एम्पलीफायर्स के साथ में उपयोग कर सकते हैं। तो जो बैटरी है उसे मैंने इस बैटरी कंपार्टमेंट में डाल दिया है और ये जो ढक्कन है इसे मैं बंद कर देता हूँ। और ये जो कंट्रोलर है यहाँ पर आप देख सकते हैं कि JBL Commercial लिखा हुआ है और यहाँ पर एक बटन दिया हुआ है और दो ऑप्शंस हैं। एक है ऑफ स्लैश स्मार्टफोन, तो अगर आपको इस microphone को स्मार्टफोन के साथ में यूज़ करना है तो ये ऑप्शन पे रखिए और अगर आपको कैमरे के साथ में यूज़ करना है तो जो बटन है इसे इस प्रकार से ऊपर प्रेस कीजिए। चलिए जो C S L M twenty lavalier microphone with earphone इसकी पहले टेस्टिंग करते हैं। मैं ऑलरेडी एक lavalier microphone का उपयोग कर रहा हूं, तो ये जो microphone है इसे मैं यहाँ पर क्लिप करता हूँ। ये लीजिए, मैंने यहाँ पर इसे क्लिप कर दिया है। ये दोनों माइक्रोफोन्स जो है इनका जो pickup pattern है ये ओमनी डायरेक्शनल है, मतलब कि 360 डिग्रीज ये साउंड को पिकअप कर सकते हैं। वैसे जो microphone है ये बैकग्राउंड आवाज़ें भी पिकअप करने वाला है, लेकिन क्योंकि आप इस microphone के पास है, मतलब कि आपने यहाँ पर कनेक्ट किया हुआ है, तो आपका जो आवाज़ है उसे ज़्यादा प्रेफरेंस मिलता है। अब ये भी बहुत लंबे केबल के साथ में आता है। इसे मैंने मेरे स्मार्टफोन के साथ में कनेक्ट किया हुआ है और यहाँ पर स्मार्टफोन पर मैं रिकॉर्डिंग करने वाला हूँ और बाद में आपको सुनाऊंगा कि जो रिकॉर्डिंग है वो कैसा है। वैसे जो microphone है वर्क फ्रॉम होम प्रोफेशनल्स के लिए काफ़ी अच्छा है और वीडियोस और कॉन्फ्रेंस कॉल के लिए भी आप इसका उपयोग कर सकते हैं। तो अब जो आवाज़ आप सुन रहे हैं वो मैं इसी microphone से रिकॉर्ड कर रहा हूँ और जिस रूम में मैं हूँ यहाँ पर जो फ़ैन है वो ऑफ है, मतलब कि एक तरह से साइलेंट एनवायरनमेंट है। लेकिन मैं अब जो फ़ैन है उसे ऑन करता हूँ ताकि आपको आइडिया मिल जाए कि नॉइज़ी एनवायरनमेंट में ये जो microphone है किस प्रकार से आपका जो आवाज़ है उसे पिकअप कर सकता है। तो ये लीजिए, मैंने फ़ैन को ऑन कर दिया है और अब मैं बात कर रहा हूँ, नॉर्मल तरीके से बात कर रहा हूँ। इससे आपको आइडिया मिल गया होगा कि जब नॉइज़ी एनवायरनमेंट होता है तो ये जो microphone है कितना बढ़िया तरीके से आपकी आवाज़ को रिकॉर्ड कर सकता है। एक बार आपने अपनी आवाज़ को स्मार्टफोन में रिकॉर्ड किया, उसके बाद में ये जो earphone है इसका उपयोग करके आप मॉनिटरिंग कर सकते हैं, उसे सुन सकते हैं कि रिकॉर्डिंग कैसी हुई है, तो काफ़ी काम में आता है। चलिए अब ये जो JBL Commercial CSLM20B microphone जो है, जो बैटरी के साथ में आता है, इसकी टेस्टिंग करते हैं। केबल का लेंथ है ये ज़्यादा है, जो पहले वाले microphone है उसके कंपैरिजन में बहुत ज़्यादा है। ये देखिए, अब ये जो microphone है इसे मैं मेरा जो कैमरा है उसके साथ में कनेक्ट करता हूँ और कैमरे में डायरेक्टली रिकॉर्डिंग करता हूँ। तो अगर आप कोई प्रोफेशनल डीएसएलआर कैमरा यूज़ करते हैं तो आप इस प्रकार के microphone के लिए जा सकते हैं। तो ये लीजिए, ये जो microphone है इसे मैंने कनेक्ट कर लिया है और अब ये काम कर रहा है। बटन है, इसे मैंने देख सकते हैं कि कैमरे पर रखा हुआ है। अब जो microphone है इसे मैं यहाँ पर क्लिप करता हूँ और मेरी आवाज़ जो है ये डायरेक्टली कैमरा में रिकॉर्ड हो रहा है। वैसे मैं साइलेंट रूम में हूँ और यहाँ पर कोई भी आवाज़ नहीं है, लेकिन अब मैं जो फ़ैन है उसे ऑन करता हूँ और फिर बात करते हैं, देखते हैं कि नॉइज़ी एनवायरनमेंट में ये जो microphone है किस प्रकार का रिकॉर्डिंग कर सकता है। तो फ़ैन ऑन है और मैं बात कर रहा हूँ, मुझे नहीं पता कि जो रिकॉर्डिंग है ये किस प्रकार की हो रही है, लेकिन मैं उसे बाद में चेक करने वाला हूँ। लेकिन आपको आइडिया मिल गया होगा कि ये जो microphone है नॉइज़ी एनवायरनमेंट में किस प्रकार से काम कर सकता है। वैसे मैं आपको फिर से बता दूं कि ये जो microphone है ये बैटरी ऑपरेटेड है, तो अगर आप ये microphone का उपयोग करना चाहते हैं तो जो बैटरीज हैं, एक्स्ट्रा बैटरीज ज़रूर रखिए। अब ये जो बैटरी पावर्ड microphone है ये थोड़ा सा अलग है क्योंकि ये डिजिटल कैमरास के साथ में कंपैटिबल है और मिक्सर एम्पलीफायर्स के साथ में भी कंपैटिबल है। वैसे अगर आप चाहें तो इसे स्मार्टफोन्स, टैबलेट्स और लैपटॉप के साथ में भी यूज़ कर सकते हैं। पॉडकास्ट, इंटरव्यूज़, vlogging, इसके लिए ये microphone बहुत ही बढ़िया ऑप्शन है। JBL Commercials के हाई परफॉर्मेंस लावलियर और हैंडहेल्ड microphones अवेलेबल हैं with JBL sound content creators और प्रोफेशनल्स के लिए। चलिए अब मैं प्राइसिंग के बारे में आपको बताता हूँ। ये जो JBL Commercial CSLM20 lavalier microphone with earphone जो है, इसका प्राइसिंग है नाइन हंड्रेड एंड नाइन्टी नाइन रुपीज़। जी हाँ दोस्तों, वन थाउजेंड रुपीज़ के अंदर। और ये जो बैटरी ऑपरेटेड lavalier microphone जो है, इसका प्राइसिंग है नाइन हंड्रेड एंड नाइन्टी नाइन रुपीज़। दोनों माइक्रोफोन्स का जो प्राइसिंग है ये सेम है, नाइन हंड्रेड एंड नाइन्टी नाइन रुपीज़। और JBL Commercials के जो अन्य प्रोडक्ट्स हैं इन्हें आप अमेज़न पे चेक कर सकते हैं, उसका लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तो दोस्तों ये जो माइक्रोफोन्स है ये आपको कैसा लगा और जो ऑडियो टेस्ट मैंने आपको सुनाया वो आपको कैसा लगा, कमेंट्स के माध्यम से मुझे ज़रूर बताइए। इस वीडियो को लाइक कीजिए और देखते रहिए।